कोड के कादेश के बाद अब RSS के एक नेता को राहुल गांधी को एक हजार रुपय का जुर्माना देना होका जी हां बिलकुल ठीक सुना आपने दरसल पूरा मामला महराश्चर के भिवंडी का है जहां शिकायत करता RSS नेता राजेश कुंटे पर ही प्रथर्म शेणी के नियाएक मजिस्ट्रेट के आधालत ने एक हजार रुपय का जुर्माना लगा दिया दरसल राहुल गांधी के खिलाफ मानहानी के इस मामले में कुंटे एक गवहा को पेश करना चाहते थे लेकिन कुंट ने किनी कारणों से उनकी इसमान को खारिँच कर दिया इसके बाद कुंटे ने मजिस्ट्रेट कोड के इस ओर्डर के खिलाफ हाई कोट में याचका दायर की थी वहीं ताजा सुनवाई में कुंटे ने इस केश को फगित करने की अरजी लगाई थी जिसे अदालत ने खारिज करते हुए उन पर ही एक हजार रुपे का जुर्माना लगा थिया यो जुर्माना राजेश कुंटे राहुल गांधी को देंगे वहीं याचिका करता के वकील ने कहा है कि मजिस्ट्रेट के ओर्डर के खिलाफ उनकी रिट पेटीशन बॉंबे हाई कोट में लंबित है इसलिए मामले को स्थकित करने की गुजारिश की गई थी बता दें कि पूरा मामदा 2014 के राहुल गांधी के एक भाशन से जुड़ा है जहां राहुल गांधी ने महात्मा गांधी के हत्या के पीछे RSS को जिम्मेदार ठहराया था इसी भाशन के खिलाफ भिवंडी के कादालत में मानहानी का मुकदमा तर्च हुआ था कहा गया था कि उनके इस बयान से RSS की छवी खराब हुई है इस मामले में राहुल गांधी खुद 2018 में अदालत के समक्ष पेश हो चुके हैं जहां उन्होंने खुद को बेकसूर बताया था